एक ओल्ड मैन ने एक लड़की बर बहुत सारे एहसान किये थे तो उसके ओं मिस्ट्रेस बन जाती है पर प्रॉलम दब आए जब ओल्ड मैन की बेटे को उसी लड़की से प्यार हो जाता है क्या एहसानों के बोज कितले इनका प्यार ढूप जाएगा या हम आज के हमारी जरे के दिए जी और सारी इन दोनोंका इक बुक स्टोर में देखता है जरे द हो से देखा और उससे बहुत ही अच्छी लगती है सारी ने भी उससे पूरी तरीके से नोटिस किया पर उस जादो उसे लगर पशह लगी थी लगितीbble ज़ुक एहसा रख्कर वो कर चली जाती तो जेडी ने कहा कि हम कॉफी पीते सारी कहती हैं कि जो बी जीस तुम चाहते हो कि हमेशा तुम पा नहीं सकते हैं। जेडी कहता है कि मैं कभी भी give up नहीं करता हूँ, उस वज़े से सब कुछ पा लेता हूँ। उसने कहा कि अगर तुम मेरे साथ कॉफी पीओगी तो बुक में तुमें गिफ्ट दे दूँगा वैसे भी बारिष चल रही है तुम जा नहीं पाओगी सारी फिर भी मानती ने तो उसने कहा कि मैं 10 तक काउंट आउन करता हूँ अगर 10 तक के बारिष खतम नहीं होती तो मेरे साथ कॉफी पीना तो काउंट आउन करने लग गया पर 10 आने से पहली बारिष रुख जाती है सारी कहे कर गए कि हर बार तुम जो चाहते हो तुमें नहीं मिल सकता इसके बाद हम जेडी को उसके फादर की कमपनी में एक बड़ी सी कॉन्फरेंस को अटेंड करते हुए देख सकते हैं इस conference में जेडी के father जिनका नामे टॉरेंस इनसे पूछा जाता है दो साल पहले आपके बड़े बेटे की date होगे इसके बाद आप company को कैसे समा लेंगे टॉरेंस ने कहा कि जब तब में जिन्दा हो तब तक इस company को कुछ भी होने नहीं दूँगा ये इनकी meeting successful थी नेक्सेन में हम जेडी को एक लड़की के साथ देखते है वो लड़की कहती कि शायद मुझे तुमसे प्यार हो रहा है पर जेडी इसके लिए मना कर देता है उसने कहा कि हमें अमारी life को complicate नहीं करना चाहिए सारे के घर पर उसकी mother, grandmother और उसके brother sisters थे grand mother की तबियत हमेशा खराब रहती है उसे भूलने की बिमारी है तो सारी ने हमेशा उनका ख्याल रखा है grand mother भी सारी पर बहुत प्रावर थी जब सारी बहुत छोटी थी तब उसके father की date हो गई थी और उसकी mother अपने boyfriend के साथ भाग गई थी हमेशा grand mother नहीं उनका ख्याल रखा था तो इस वज़े से अपने grand mother से बहुत प्यार करती है अगली दिन जेडी अपने partner के साथ सारी की ओफिस में आता है जेडी के father की इतनी बड़ी company है पर फिर भी as the architect वो कही और काम करता है क्योंकि अपने father से उसकी पंती नहीं जेडी को एक बहुत बड़ा client चाहिए था पर अपने suit इसी shop से सिलवाता है इस shop को भी renovating की जरूरत थी तो जेडी ने कहा कि अगर हम यहाँ पर अच्छे से काम करते हैं तो एक बड़ा client भी हमें मिल सकता है इसी वज़े से उन्होंने जॉब ले लिया सारी आप पर जेडी को देखकर surprise थी जेडी भी उसके पीचे बीचे आग गया अपने phone से उसे उसे capture कर लेता है उसे फिर से notice करती है जेडी ने कहा कि जब भी कोई लड़की मुझे इस तरीके से देखती है तो मेरे को कपड़े निकालना चाहती है सारी कहती कि पहले तो मैं तुम्हारी पैंड निकालना चाहती हो यह बहुत ही घटिया है इसमें तुम बहुत ही short लगते हो जेडी इस पर बहुत असा वो कहता है कि पूरे week में तुम्हारी बारे में सोचता रहा क्या मेरे साथ कॉफी पर चलोगी पर सारी इस बार भी उसे मना कर देती है उसे फिर से एक important call आ जाता है तो उसे जाना पड़ा पर उसे कहे कर जाता है कि मैं तुम्हें पाना चाहता हो और पाक कर रहूंगा संडे को जेडी अपनी मदर से मिलने के लिए गया मदर कहती कि अब तुम्हें कमपनी का काम समाल लेना चाहिए जेडी कहता कि फादर को मेरी कोई भी जरूरत नहीं है वैसे भी हम दोनों की वीजन मैश नहीं करती अगर बड़े भाई जिन्दा होते हैं तो मेरी किसी को जरूरत भी नहीं पड़ती मदर ने कहा कि फादर के जाने के बाद तुम्हें ही सब को समाल लेना है अब इससे तुम्हें काम करना स्टार्ट कर देना चाहिए पस जेडी इसके लिए नहीं मानता एक दिन जेडी खुद सारी के लिए कॉफी लेकर आया आज थजरे था तो इंपलोईस कहती कि आज उसका ओफ होता है सारी एक हाउस में आये वहाँ पर सब कुछ वो रेडी करती है उसने खाना वेगरा बनाया और उसके बाद टोरेस उसे मिलने के लिए आया टोरेस जेडी के फादर है ये एक दूसरे के साथ 5 साल से रिलेशन्शिप में और एक दूसरे को बहुत लाइक करते है टोरेस ने कहा कि जो बिजनेस बुक मैंने तुम्हें पढ़ने के लिए कही थी क्या तुमने उपट डाली सारे उसमें उतना ज़ादा इंटरस्टेट नहीं थी टोरेस कहते कि मैं तुम्हें एक बिजनेस बना कर दे सकता सारे ने कहा कि आपने मेरे लिए बहुत कुछ किया है टोरेस उसको जिन्दगी भर के लिए एक बहुत अच्छा बिजनेस रेडी करकर देना चाहते थे वो अपने बिजनेस की प्रावलम बताते है कि सब लोग ज़रा डर रहे है क्योंकि दो साल में में रिटायर होने वाला टोरेस ने कहा कि मेरे छोटे बेटे को मेरे बिजनेस अमालना चाहिए पर वो मानता ही नहीं अब जब वो सारी के साथ है तो एक कुछ भी वरी नहीं करना चाहते उसके साथ अपना टाइम वो एंजॉय करते है उन्होंने उसे पुझा कि क्या तुम्हारा कोई बॉइफ्रेंड है सारी कहती कि मैं किसे में भी इंट्रस्टेड नहीं हूँ टोरेस ने कहा कि तुम पूरी जिंदगी मेरे साथ नहीं रह सकती तुम्हें एक अच्छा पार्टनर ढून लेना चाहिए जेडी अपने मदर से मिलने के लिए जाता है मदर बहुत ज़्यादा ड्रंग थी क्योंकि उसे टोरेस के अफेर के बारे में पता है मदर ने कहा कि अब तुम्हारे फादर का किसी यंग लड़की के साथ अफेर चल रहा है उनकी गुजर जाने के बाद उन्होंने उसके लिए कुछ पैसे भी रखया इस बाद से वो बहुत ज़्यादा डिस्टब हो गई थी जेडी कहता है कि आप डिवास क्यों नहीं लेती मदर कहती कि मैंने तुम्हारे फादर से प्यार किया है अब वो जैसे भी है मेरे बाद कोई भी ऑप्सिन नहीं है तुम भी लाइफ में कभी गिसे से प्यार करोगे और उनके सारे फॉल्ट होते हुए भी उनसे प्यार करते रहोगे अगली दिन जेडी गुसे में अपने फादर से मिलने के लिए कहा फादर कहते कि अगर तुम कमपनी को जॉइन करना जाते हो तो हमेशा तुमारी जगा यहाँ पर जेडी कहता है कि कभी भी आपको मेरी ज़रुवत नहीं थी जब मैं यहाँ पर काम कर रहा था तो हर दिन आपने मुझे याद दिला कि मैं कितना बड़ा नालाएक हो फादर ने कहा कि तब तुम्हारे बड़े भाई की रिसेंटली टेथ हुई थी और उसी वज़े से मैं ज़रा डिस्टब था जेडी गुसे में वहाँ से निकल जाता है उसने अपने फ्रेंड को कहता है ति उसका मिजर्मेंट ले रही थे बसादे दिस्टब कर वहां से चला जाता है कल वो सारी के Speaker, का पीछे का रिजन यह था कि अबने फादर को इसने गौफार की और फादर ने उसे सारी के साथ affair हुआ था उसी की painting वो buy करती रहती है इस बात के बारे में टॉरेंस को पता था मदर ने कहा कि पहले तो affair तुमने किया था टॉरेंस कहते है कि मैंने affair किया पर तुमने उससे प्यार किया था जड़ी ने सारी को ignore करने की बहुत कुशिश की पर उससे दूर नहीं रह सकत उससे पुछता है कि क्या तुम मेरे साथ date पर चल सकती हो उसे फिर से मना करती है पर इस बार वो गुश्सा हो क्या वो गहता है कि तुम्हें मुझे लाइक करती हो इसमें problem क्या है वो basically उसे force करने लग गया था तो सारी ने एक पीन लेकर उसे मारा और वो अपना call उठाने क करें चली जा दिया उसे पता चला कि grandma missing है जेडी उसके साथ grandma को हर जगा पर ढूड़ने की कुशिश करता है finally उन्हें मिल ही गई सारी के ब्रदर्स और सिस्टर के साथ उसने टाइमस पेंड किया सुबह उसने जूबी किया था इसके लिए उसे sorry कहता है सारी ने भी उसे thank you क वो अपनी family के सारी situation समझा देती है टॉरेस के साथ उसकी जो भी relationship है इसके बारे में भी उसने उसे पता दिया वोगेती की हर थास्टे मुझे उससे देना पड़ता है ये सब जानने के बावजोद भी जेडी उसे date के लिए पूछ रहा था तो सारी मान के date पर सारी जेडी स गहती है पास साल से मैं लोगों से जूटी कहती आ रही हूँ कल फर्स टाइम honestly मैंने तुम्हें सब कुछ बता दिया था सारी जेडी को टॉरेस ने उसे जो घर दिया था इसमें लेकर आई वो गहते कि टॉरेस के बेटी की जब डेथ होगे तो बहुत ही डिस्टाब था सब लोग उसे दूर चले गए थे उसे सारे की जरूरत थी डॉरेस ने हमारी फैमिली को बहुत सपोर्ट किया था इसी वज़े से मैंने उसे साहरा दिया जेडी कहती कि तुम एहसानों की वज़े से दब चुकी हो तुम इस सब से बेटर डिसरू कर दियो जेडी ने सब बात ज जब तुम थर्जडे को किसी के पास भी नहीं जाओगी मैं सारे दिन तुम्हारे साथ स्पेंट करूंगा तो एक दिन भी तुम मेरे बीना नहीं जीपाओगी नेक्स डे उसके साथ वो डेट पर जाना चाहता था वह सारे ने कहा कि मैं बहुत बीजी हूं जेडी अकली दि तुम्हें मुझे किस करना पड़ेगा वो एक्चल में जित गया और सारी जब उसे गाल पर किस कर रही थी तो उसे लेप पर किस कर लेता है एक दिन जेडी ने सारी से पूछा कि उमेजिन करो कि हम दोनों शादिश होता है हमारी लाइफ कितनी परिफेक्ट होगी हमारी चारबास बच्चे होंगे मैं काम पर जाओंगा और मेरे सारे सूट्स तुम ही डिजाइन करोगी सारी ने कहा कि मैं मेरी फैमिली को नहीं छोड़ सकती मेरे साथ तुमें इन सब का भी खायाल रगना पड़ेगा जेडी कहता कि इस बात से में तुम पर और भी जादा प्यार करने लग गया वो सब को एक्सेप्ट करने के लिए रेडी था थरस्डे को सारी फिर से टॉरेस से मिलने के लिए गई टॉरेस ने पुझा कि तुम्हारा बॉइफ्रेंड कैसा है वो मजरात इंटिमेट होने की बात टॉरेस ने का मुझे पहले लगता था कि मैं तुम्हें शेयर कर सकता पर तुम मुझे सिर्फ मेरे लिए चाहिए हो उसके लिए और भी ज्यादा पजिस्य हो गया थस्डे के अलावा किसी और दिन भी उसकी साथ वो डिनर करना चाहता था सा जेडी ने का कि उससे अच्छी कंपनी तो मैं हूँ सारी कहते हैं तुम्हारे साथ डिनर पर नहीं जा सकती इस पास से जेडी गुस्सा हो जाता है कहता है कि तुमसे बहुत प्यार करता हो और इस तरीक से उससे मिलना मुझे तुमारा अच्छा नहीं लगता पर फिर भी मै तुमारे साथ हूँ मैं हमेशा तुमारा खुता बनकर नहीं रह सकता मुझे सिर्फ एक चांस दो मैं पूरी लाइफ तुमारे साथ जेना चाहता हूँ सारी इस पर कुछ भी बोल नहीं पाती टॉरेस ने ब्लान बना है कि सारी के साथ दो विक्स के लिए वैकेशन पर तुम एक सेक्स वरकर की तरह लगती हो वह वहाँ पर बहुत बड़ा तमाशा खड़ा करती है जेडी अपनी मदर को समालने लग गया सारी को अब पता चला कि जेडी टॉरिस का बेटा है इस बास चुछ से बहुत बुरा लगता है जेडी रात में उसे मिलने के लाया वो डार उसे इग्नोर कर देती है सारे के क्लाइन की वेडिंग थी उसका सूट अच्छे से रेडी नहीं हुआ था सारी अब सब को चेंजस करकर खुद इस सूट को देने के लिए जाने वाली थी वह रात में उसे बहुत लेट हो जाता है उसके ऑफिस के बाहर जेडी उसका वेट क क्या मैं तुम्हें पहले से लाइक करता था और बात में मुझे तुमसे प्यार हो क्या सारी इस पर खुछ में नहीं बोलती ये दोनों वेडिंग में कह सारी ने पुछा तुमने अपना नाम जेडी क्यों बता है जेडी कहता है कि मेरी मदर ने एक बार आर्टिस के साथ जेडी के फादर को कभी भी ये बात पता नहीं थी उसने सारी से कहा कि जिस सीचुएशन में हम फसे होगे अगर इस सीचुएशन ना होती तो कितना अच्छा होता एक बार हमारी लाइफ इमेजिन करकर देखो सारी ने सब कुछ इमेजिन किया उसे बहुत अच्छा लगा रात में एकेंडल्स को आकश में छोड़ते हैं। इसके पाद तो दोनों इंटिमेट हो गए। अब उन्होंने डिसाइड कर लिया था कि सब कुछ बात तो टोरेस को बता देंगे। ये सब सुनकर टोरेस को बहुत बड़ा शौक लगा। वो गुस्से में घर से बाहर निकले और उन्हेंने जेडी को देखा। उसे मार कर बुछ दे कि तुम प्रूव कहा करना चाते थे। गुस्से में उन्हें हार्ट एटेग आ जाता है। डॉक्टर जेडी को बताते हैं कि अब उनके पास जादा टाइम नहीं है। मदर सब बात पता चलने के बात कहती है कि तुम्हें सब कर कैसे सकते हो। वो उस वार बहुत अपसेट थी है। वो सारी जहाँ पर काम करती है वहाँ पर जाकर उसके बहुत बदनामी करकर आती है। उसका सिक्रेट सब लोगों को पता चल गया था। सारी के मदर ने का कि कोई भी तुम्हें जहज नहीं कर सकता। सारी कहती कि सब गलती मेरी ही है। ग्रैन मदर कहती कि तुमसे गलती होगी। पर अब तुम्हें जूबी पणिश्मेंट मिले। इससे तुम एक्सेप्ट कर लेना। टॉरेस अपने वाइब से कहते हैं कि मैंने तुम्हें बहुत हट किया है। प्लीज मुझे इसके लिए माफ कर देना। उन्होंने जेडी को CEO बना दिया। जेडी कहता है कि मैं रिस्पॉंसिबिलिटी नहीं ले सकता। फादर केता है कि तुम भरी सब लोगों के जॉब डिपेंडेंट है। तुम्हें लोगों के लिए करना पड़ेगा। उन्होंने सब चीजों के लिए उसे माफ कर दिया था क्योंकि उन्हें पता था कि प्यार किसी से भी हो सकता है। टोरेस के टेट के बाद सारी ने डिसाइड किया था कि उससे हो नहीं मिलने वाली। उसके बाद डारेक्टली एक साल बीथ गया था। जेडी ने अपनी कंपनी बहुत अच्छे से समाली थी और लोग उसे लाइक भी करने लग गये थे। सारी ने अपने शॉप को पुरी तरीके से बदल दिया और अपना बिजनेस वो अच्छी तरीके से कर रही थी। जेडी अभी भी उसे भूल नहीं पाया और एक रात उसे मिलने के लिए चला जाता है। इन्होंने रियलाइस किया कि एक दूसरे से दूर यह नहीं रह सकते हैं और फिर से एक दूसरे को एक्सेप्ट कर लेते हैं। वेसे मिलेंगे और एक नेमों के साथ। तब तक लिए थैंक्यों और आप अपने आपका ख्याल रखिए।